उसके बाद आ जाएं Product Research के ऊपर। आज हर किसी के जहनों में सिर्फ एक सवाल है, मैंने क्या बेचना है, मैंने कैसे बेचना है, मुझे कितनी इन्वेस्टमेंट चाहिए। तो इसका पहला क्राइटेरिया क्या होता है? इसका पहला क्राइटेरिया होता है मार्केट रिसर्च। यूएई के अंदर कोई भी टूल्स काम नहीं करते, जैसे ईग्रो, जंगल स्काउट, हीलियम 10। अभी रिसेंटली लॉन्च हुए हैं यहाँ पे ये टूल्स, लेकिन इनकी एक्यूरेसी के अंदर इनको डेटा कलेक्ट करने के लिए एक ड्यूरेशन रिक्वायर्ड है। तो यहाँ आपने देखना है कि जी कितने सीजन्स आते हैं, यहाँ पे लॉन्ग टर्म प्रोडक्ट्स कौन से हैं, यहाँ पे सीजनल प्रोडक्ट्स कौन से हैं, यहाँ पे ट्रेंडिंग आइटम्स कब कब आते हैं। तो इन सारी बातों के ऊपर ध्यान रखना है। इन सारी बातों के बाद then we have to decide कि मैंने किन कैटेगरीज के ऊपर अपना फोकस रखना है। पहले बात करते हैं हम होम डेकोर। सबसे पहले बात करते हैं होम डेकोर के ऊपर। होम डेकोर इस वक्त वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा सेल होने वाली कैटेगरी है। हर बंदा पसंद करता है अपने घरों को रिनोवेट करना, अपने ऑफिस को डेकोरेट करना। और amazon के ऊपर मिडिल ईस्ट के अंदर जो परचेज होती है वो लग्जरियस परचेज होती है। यहाँ लोग लग्जरी आइटम खरीदने ज़्यादा आते हैं, पसंद करते हैं, and they can pay the heavy amount for it. तो सबसे पहले आपने फोकस रखना है किसके ऊपर? होम डेकोर। और सेकंड कैटेगरी सबसे ज़्यादा सेल होने वाली है पेट एसेसरीज। मिडिल ईस्ट हो, चाहे यूएस हो, चाहे यूके हो, हर चौथे घर के अंदर पेट मौजूद है और वो अपने से ज़्यादा अपने पेट्स के ऊपर इन्वेस्ट करना, उनकी परचेज करने को पसंद करते हैं। तो ये एक बहुत ही वाइड कैटेगरी है, इसके ऊपर भी आपने फोकस करना है। नंबर थ्री, स्पोर्टिंग गुड्स। वो स्पोर्ट्स की चीज़ें जो फिटनेस के लिए इस्तेमाल होती हैं, इसके ऊपर amazon के ऊपर सबसे ज़्यादा परचेजेज जो हैं वो स्पोर्टिंग गुड्स की है। स्पोर्टिंग गुड्स के अंदर अगर मैं बात करूं तो gym mats, yoga mats, puzzle mats, gym bottles, बहुत बहुत वाइड रेंज है इसकी, तो इसके ऊपर भी आपने फोकस रखना है। एंड लास्ट, बेबी आइटम्स। अच्छा, ये जितनी कैटेगरीज मैं आपको बता रहा हूँ ये एक नए seller के लिए बता रहा हूँ, वरना तो electronics is also the hot selling category, लेकिन क्योंकि उसके अंदर रिटर्न्स आते हैं, एक नया seller जो है उसके लिए थोड़ी मुश्किलात होती हैं, तो ये जितनी कैटेगरीज हैं it's only for the newbies. जब मैं बात करूं बेबी आइटम्स की तो याद रखिएगा कि बेबी आइटम्स वो हों जो ज़ीरो टू ट्वेल्व मंथ्स के बच्चे के लिए हों। ये वो ड्यूरेशन होता है जिसमें उसके पेरेंट्स प्रेफर करते हैं कि वो अपनी परचेज को ऑनलाइन रखें, लोग इतना बाहर निकलना नहीं पसंद करते। तो these four are the hot selling categories, चाहे आप यूएस की बात करें, यूके की बात करें या आप मिडिल ईस्ट की बात करें। Let's go to the screen और हम देखते हैं कि इन कैटेगरीज से रिलेटेड amazon के ऊपर किस तरह के आइटम्स बिक रहे हैं। होम डेकोर, अब हर मार्केट का आपने बिहेवियर देखना है। अभी जो आपके सामने स्क्रीन ओपन है it's for UAE Amazon.
अगर मैं इसको शिफ्ट कर दूं जी amazon.uk के ऊपर, तो सेम सर्च के ऊपर सेम कैटेगरी के अंदर आप लोगों का मिजाज देखें, लोग किस तरह के प्रोडक्ट्स को पसंद कर रहे हैं। और अब अगर मैं आ जाऊं amazon.sa के ऊपर, तो there is a wide range of home decor items जिसको लोग फ्रीक्वेंट तौर पे ख़रीदना पसंद करते हैं। अगली हमारी कौन सी कैटेगरी थी? यस, इस पेट एसेसरीज, जिसे हम पेट सप्लाईज भी कहते हैं। तो हर मार्केट के अंदर अलग-अलग लोगों के बिहेवियर हैं, अलग-अलग। जब मैं बिहेवियर की बात करूं, I am talking about the purchase behaviour. ये बहुत मैटर करता है। जिस दिन आपको पता लग जाए कि लोगों का बिहेवियर क्या है और मैंने उनको किस मिजाज की, किस तरह की चीज़ें बेचनी है, यू कैन सेल एनीथिंग। अब ये तो बात हो गई कि क्या बेचना है। अब सवाल आता है कि मैंने क्या नहीं बेचना है। ये मैं बात कर रहा हूँ एक नए seller की। आपने इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम को थोड़ा अवॉइड करना है जब तक आप मार्केट को समझ ना जाए। नंबर टू, आपने फूड आइटम सेल नहीं करने, किसी भी तरह के फूड आइटम, क्योंकि फूड आइटम के लिए आपके पास यहाँ का ट्रेड लाइसेंस, बल्कि यहाँ का नहीं किसी भी मुल्क का ट्रेड लाइसेंस होना ज़रूरी है। आपके पास गवर्नमेंट के अप्रूवल्स होने चाहिए, then only you can sell food items. और तीसरी, स्किन केयर आइटम्स, जिसे हम ब्यूटी प्रोडक्ट्स भी कहते हैं। इन कैटेगरीज को आपने अवॉइड करना है। बाकी you are all set to launch your product. अगली वीडियो के अंदर हम इसको थोड़ा और डिटेल में बात करेंगे कि आपने इन कैटेगरीज पे किस तरह से फोकस करना है, और फिर आप रेडी हो जाएंगे अपने स्टोर के लिए, अपने प्रोडक्ट लॉन्चिंग के लिए, और हमारे साथ जुड़े रहिएगा। See you in the third video. अल्लाह हाफिज़।